हेलो स्टूडेंट, आज पढ़ते हैं covalent Bonding. देखो, आपने कल पढ़ा है कि कार्बन है, उसके वैलेंस सेल में चार ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो उसे अपनी आउटर मोस्ट सेल को कंप्लीट करना होता है। और वो कैसे हो सकता है, या तो वो चार इलेक्ट्रॉन और गेन कर ले तो उसके आउटर मोस्ट सेल में आठ हो जाएँगे, या फिर वो अपने चार इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल दे ताकि उसकी जो पीछे सेल बचती है उसमें दो इलेक्ट्रॉन बचे और वो फुली फिल्ड हो जाए। लेकिन कार्बन ये दोनों ही नहीं कर सकता। तो इसके लिए फिर वो क्या करता है कि वो अपने चार इलेक्ट्रॉन किसी दूसरे एटम के साथ या फिर खुद के एटम के साथ ही शेयर करता है, ठीक है। और जब शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से जो बॉन्ड बनेगा उसी बॉन्ड को covalent बॉन्ड कहते हैं। तो covalent बॉन्ड क्या बताओगे? The bond formed by the sharing of electron, clear है। और जो भी कंपाउंड covalent बॉन्ड से बनते हैं उन्हें covalent कंपाउंड बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, एग्जाम्पल की बात करते हैं कुछ covalent कंपाउंड की। तो को सबसे पहले हाइड्रोजन लो आप। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? वन। अब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो इलेक्ट्रॉन कितने हैं? एक ही है, तो ये हो गया वन। तो इसकी वैलेंसी भी क्या होगी? वन होगी। मतलब इसके वैलेंस सेल में एक इलेक्ट्रॉन है और इसकी पहली सेल है, और पहली सेल में मैक्सिमम कितने आते हैं? दो इलेक्ट्रॉन। तो मतलब इसके पास एक इलेक्ट्रॉन की ही कमी है। जैसे एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा इसकी जो वैलेंस सेल है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो ये क्या करेगा, एक दूसरा हाइड्रोजन का एटम आया, उसने भी अपना इलेक्ट्रॉन रखा, इस हाइड्रोजन ने भी अपना इलेक्ट्रॉन रखा, इसने शेयर किया, इसके दो हो गए, इसने भी शेयर किया, इसके भी दो इलेक्ट्रॉन हो गए, और दो इलेक्ट्रॉन से एक बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है और ये बन जाता है एच टू मोलिक्यूल। क्लियर है। तो ये हो गए सिंगल covalent बॉन्डेड कंपाउंड जिसमें सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट है। सेकंड ऑक्सीजन की बात करते हैं। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर एट होता है, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या लिखोगे? पहली सेल में दो इलेक्ट्रॉन, देन छह इलेक्ट्रॉन। तो इसकी वैलेंसी निकालोगे तो वैलेंसी आएगी दो। आपको पता है कि अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार से ज़्यादा हो तो आप उन वैलेंस इलेक्ट्रॉन को एट में से माइनस कर देते हो, ठीक है। अब देखो, इलेक्ट्रॉन को जनरली आप डॉट से शो करोगे। ये ऑक्सीजन है, इसकी वैलेंस सेल में आप छह इलेक्ट्रॉन बता रहे हो, दो चार छः। अब आपने वैलेंसी दो बताई है, मतलब ये अपने दो इलेक्ट्रॉन शेयर करवाएगा। क्लियर है। तो इसने दो इलेक्ट्रॉन बीच में रखे, वैसे इस ऑक्सीजन ने भी अपने दो इलेक्ट्रॉन बीच में रख दिए। अब इसने इसके इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिए, इसने इसके, तो देखो दो चार छः आठ हो गए पूरे। वैसे इस ऑक्सीजन के भी दो चार छः और आठ, और यहाँ पे कितने बॉन्ड आएंगे, दो, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन से एक बॉन्ड बनता है। तो ये आ गए ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड और ओ टू मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन। नेक्स्ट देखो नाइट्रोजन। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है सेवन, सेवन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख दो टू फाइव, इसकी वैलेंसी आएगी थ्री। वैलेंसी थ्री मतलब इसे तीन इलेक्ट्रॉन और चाहिए अपनी वैलेंस सेल को कंप्लीट करने में, और इसीलिए वो सेंटर में अपने तीन इलेक्ट्रॉन शेयर करवाएगा, तीन इलेक्ट्रॉन बीच में रखेगा, ठीक है। बाकी के बाहर रख दो आप दो, इसने भी अपने तीन रख दिए। अब देखो शेयर करेंगे ये तीन तीन छः और दो आठ, और इधर से इसके भी आठ इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पे कितने बॉन्ड बनेंगे, तीन एंड टू। अब एक बात ध्यान में रखना, नाइट्रोजन मॉलिक्यूल में दोनों नाइट्रोजन के बीच ट्रिपल बॉन्ड आ जाता है, और इस ट्रिपल बॉन्ड को तोड़ना बहुत ही मुश्किल होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी की सप्लाई करनी पड़ेगी। इसीलिए ये माना जाता है कि जो एन टू है वो नॉन रिएक्टिव होता है, किसी के साथ जनरल रिएक्शन ही नहीं करता, ठीक है। तो जो आप चिप्स वगैरह के पैकेट आते हैं उनमें नाइट्रोजन गैस ही फिल की जाती है, क्योंकि ये उनके साथ रिएक्शन नहीं करेगा और जो आपका फूड पार्टिकल है वो भी खराब नहीं होगा। क्लियर है? सेकंड कंपाउंड देखते हैं। ये तो आपने जिनमें दोनों एटम सेम थे, अब हेटेरो एटम देखो। जैसे आप मीथेन की बात करो, सी एच फोर, एक कार्बन है, चार हाइड्रोजन है। कार्बन की वैलेंसी चार होती है, ठीक है। देखो, और हाइड्रोजन के वन, मतलब कार्बन तो सेंटर में रखेगा चार इलेक्ट्रॉन, क्योंकि कार्बन की चार वैलेंसी है, और एक हाइड्रोजन की एक वैलेंसी है, तो एक हाइड्रोजन ने एक इलेक्ट्रॉन रखा इसके साथ, दूसरे हाइड्रोजन ने रखा, तीसरी हाइड्रोजन और चौथी हाइड्रोजन। इसने अपने डुप्लेट कंप्लीट कर लिए, क्योंकि हाइड्रोजन हमेशा डुप्लेट कंप्लीट करता है, और कार्बन ने ऑक्टेट कंप्लीट कर दिया और ये बन गया सी एच फोर। अब जो एन एच थ्री का मॉलिक्यूल है वो तुम्हें बनाना है, ठीक है। अब हम अपना सेकंड टॉपिक पढ़ते हैं, वर्सेटाइल नेचर ऑफ कार्बन, कि कार्बन का ऐसा क्या नेचर है, कार्बन के पास ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से कार्बन इतने सारे कंपाउंड फॉर्म कर रहा है कि हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का बेसिक स्ट्रक्चर प्रोवाइड करवा रहा है, ठीक है। तो रिसेंटली कार्बन कंपाउंड के नंबर देखे तो वो मिले थ्री मिलियन, मतलब थर्टी लाख, और ये इतने ज़्यादा हैं कि बाकी जितने एलिमेंट बच गए वो भी इतने कंपाउंड नहीं बना पाते, ठीक है। तो देखो why carbon form large compounds, तो कार्बन ऐसी क्या प्रॉपर्टी है कि इतने कंपाउंड बना रहा है, तो दो प्रॉपर्टी हैं, एक है कैटिनेशन प्रॉपर्टी और सेकंड है टेट्रावैलेंसी। देखो दोनों क्या होती हैं, कैटिनेशन है वो इंपॉर्टेंट है।
कैटिनेशन किसे बोलोगे? सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी, मतलब जो कार्बन है वो या तो अपने, या तो नहीं, जो कार्बन है वो अपने ही कार्बन के एटम के साथ कितने भी लंबी चेन बना सकता है, ठीक है, उसे बोलेंगे कैटिनेशन। सेल्फ लिंकिंग मतलब खुद के साथ लिंक कर रहा है बार बार। एक मेन प्रॉपर्टी हो गई। जनरली और एटम में भी सेल्फ लिंकिंग की प्रॉपर्टी होती है लेकिन उनकी कम होती है। जैसे ऑक्सीजन है वो अपने दूसरे एक ऑक्सीजन के एटम के साथ ही बॉन्ड बना सकता है, दो या दो से ज़्यादा नहीं जुड़ सकते वहाँ पे। फिर अगर सल्फर की बात करें तो सल्फर के एट एटम एक साथ जुड़े होते हैं, एट से ज़्यादा नहीं जुड़ सकते। लेकिन कार्बन के आप कितने भी एटम जोड़ सकते हो, उसे बोलेंगे कैटिनेशन प्रॉपर्टी। सेकेंड है टेट्रा वैलेंसी। टेट्रा मीन्स चार और वैलेंसी वैलेंसी मतलब कार्बन की चार वैलेंसी है, और इसी चार वैलेंसी की वजह से वो हमेशा दूसरे एटम के साथ covalent बॉन्ड बनाएगा इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करके। और वो दूसरा एटम कार्बन भी हो सकता है या फिर कुछ हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन वगैरह भी हो सकते हैं। क्लियर है? तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट देखो हाइड्रोजन कार्बन कंपाउंड। डेफिनेशन आ जाए कि हाइड्रोजन कार्बन कंपाउंड किसे बोलते हैं, तो क्या बताओगे कि ऐसे कंपाउंड जिनमें कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्डिंग प्रेजेंट हो, ठीक है, जैसे सी एस फोर है मीथेन। फिर आता है सैचुरेटेड कंपाउंड। देखो कैसे याद रखोगे, एस से सैचुरेटेड और एस से सिंगल बॉन्ड, कि ऐसे हाइड्रोकार्बन जिनके बीच, मतलब ऐसे कंपाउंड जिनमें कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट हो, ठीक है, वहां पे आपके बॉन्ड देखना है सिर्फ और सिर्फ कार्बन और कार्बन के बीच में। अगर सिंगल बॉन्ड है तो वो सैचुरेटेड, अगर है डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड तो उसे बोलोगे अनसैचुरेटेड। क्लियर है? एस से सैचुरेटेड, एस से सिंगल, जो बच गया वो अनसैचुरेटेड में डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड हो सकते हैं। नेक्स्ट पढ़ेंगे इनके एग्जाम्पल फिर। अब देखो जो हाइड्रोकार्बन है वो मेनली तीन टाइप में, तीन class में डिवाइड कर दिया, एल्केन, एल्कीन, अल्काइन। देखो कैसे, अगर कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो वो होंगे एल्केन। एल का मतलब होता है वहां पे नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, ठीक है। और एन किसके लिए यूज करते हैं कि सिंगल बॉन्ड है डबल बॉन्ड, तो एन मतलब सिंगल बॉन्ड है, ईन लगा दिया अल्क ईन, ईन मतलब कार्बन और कार्बन में डबल बॉन्ड है, और वाई एन ई मतलब कार्बन कार्बन में ट्रिपल बॉन्ड है, ठीक है। तो देखो सफिक्स है एल्केन में मतलब ए एन, यहाँ पे ई एन, यहाँ पे Y N E, triple bond के लिए ये डबल बॉन्ड, ये सिंगल बॉन्ड। कॉमन फॉर्मूला और देखो यहाँ पे एल्केन का कॉमन फॉर्मूला क्या होता है, C N H two one plus two.
यहाँ पे C N H two N और यहाँ पे C N H two N minus two, ठीक है। अब कुछ एक इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, जैसे इसने बोल दिया इथेन, एन है मतलब कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है। इथेन में देखो C two H six formula होता है, मतलब दो कार्बन है और छह हाइड्रोजन, दो कार्बन और छह हाइड्रोजन, तो एक कार्बन के पास कितने हाइड्रोजन होंगे, तीन। तो ये आपने कार्बन लिखा, ये इसके साथ तीन हाइड्रोजन है, ये कार्बन ने अपने चार इलेक्ट्रॉन वैलेंस सेल में लिख दिए, ऐसे कार्बन ने चार इलेक्ट्रॉन अपने रखे, फिर तीन हाइड्रोजन शेयर करेंगे एक कार्बन, तो ऐसे अपने आठ इलेक्ट्रॉन पूरा कर लेता है और सिंगल बॉन्ड होगा, तो ये एक अल्केन है और सैचुरेटेड है। इथीन, ईन मतलब डबल बॉन्ड, कि कार्बन और कार्बन में क्या होगा, डबल बॉन्ड प्रेजेंट होगा, तो दो, दो इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे और हाइड्रोजन चार है तो एक कार्बन के पास दो हाइड्रोजन होंगे। तो ऐसे देखो याद रखना, हर बार कार्बन के चार बॉन्ड इलेक्-, चार बॉन्ड पूरे करने होते हैं कैसे भी। देखो यहाँ पे इस कार्बन के एक दो तीन चार, इस कार्बन के एक दो तीन चार, चार बॉन्ड पूरे करवाने हैं। इस कार्बन के देखो एक दो तीन चार, इसके भी एक दो तीन चार, क्लियर है। तो ऐसे ही कुछ एक स्ट्रक्चर है और पढ़ेंगे हम, ठीक है।